नमस्कार बच्चों, आप सबका चैनल पे स्वागत है। बच्चों, आज की क्लास 12th English compulsory के स्टूडेंट्स के लिए रहने वाली है। बच्चों, आज की क्लास में मैं आपके लिए 10 English compulsory के Model Papers लेकर के आया हूँ, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा Valuable रहने वाले हैं। और साथ ही बच्चों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज जो मैं आपके सामने 10 English compulsory के ये जो Model Papers रख रहा हूँ, ये राजस्थान शिक्षा विभाग द्वारा जारी किए हुए Model Papers हैं। और 7 मई को जो आपका English का पेपर है, मैं मानता हूँ कि ज़्यादातर अब की बार जो प्रश्न पूछे जाने की संभावना रहेगी वो इन्हीं 10 Model Papers में से रहेगी। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि राजस्थान शिक्षा विभाग ने ये जो 10 Model Papers जारी किए हैं, इसको आप अच्छे से सॉल्व कीजिए। अगर कोई क्वेश्चन में अगर आपको डाउट लगे तो आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, मैं निश्चित ही आपके क्वेश्चन का यानी कि जवाब दूंगा। और साथ ही मैं ये भी बताना चाहूँगा, इससे पहले भी मैं आपको Model Paper आपके लिए यानी कि प्रोवाइड कर चुका हूं। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को वॉच नहीं किया है तो उन सभी वीडियोस के लिंक्स भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल रहा हूं। और साथ ही मैं आपसे चाहूँगा कि आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर्स कर दीजिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो अपन स्टार्ट करते हैं। हालांकि वीडियो थोड़ी बड़ी बन सकती है, मैं थोड़ा आपको जल्दी बताऊँगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और कल इवनिंग को मैं ये जो आपके सामने Model Papers रख रहा हूँ, इसकी यानी कि पीडीएफ भी मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डालने वाला हूँ। तो स्टूडेंट्स देखिए, स्टार्ट करते हैं। और साथ ही स्टूडेंट्स ये कहना चाहूँगा कि इसके अंदर जो 10 जो पैसेज आपके सामने मैं रख रहा हूँ, इसको आप अच्छे से सोल्व कर लीजिए, क्योंकि ज़्यादातर जो संभावना बनी बनेगी एग्ज़ाम के अंदर प्रश्न पूछे जाने की, वो इन्हीं Model Papers में से यानी कि बनने वाली है। तो आप इसको ज़रूर गौर से यानी कि देखिए, अच्छे से सोल्व कीजिए और जो भी डाउट लगे वो बेझिझक आप कमेंट बॉक्स के अंदर यानी कि ज़रूर लिखिए। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। ये है 12th class के लिए English compulsory, जो कि यानी कि आपका सब्जेक्ट रहने वाला है। और साथ ही यह भी बता दूं, ये है ये RBSE यानी कि के जो स्टूडेंट्स हैं उन स्टूडेंट्स के लिए वीडियो रहने वाली है। तो थोड़ा जल्दी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले देखिए सेक्शन ए रीडिंग के अंदर 1 से यानी कि 9, इसके अंदर देखिए इस तरह से यानी कि पैसेज आएगा। आप साथ साथ स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये पैसेज आएगा और उसके नीचे जो अब की बार जो क्वेश्चन आने वाले हैं वो ऑब्जेक्टिव टाइप में आने वाले हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस तरह से ऑब्जेक्टिव टाइप के ऑप्शन आएंगे, ये क्वेश्चन आएंगे और जो भी यानी सही आंसर है वो आप यानी कि कॉपी के अंदर लिख देना। तो देखिए इस तरह से एक पैसेज हुआ और इसके 10 परसेंट हुए। अब मैं देखिए दूसरे Model Paper का अगला यानी कि जो पैसेज है वो मैं आपके सामने यानी कि रख रहा हूँ। तो आप इसके जल्दी जल्दी यानी स्क्रीनशॉट यानी कि ले लीजिए, वरना अगले दिन मैं क्या कर दूंगा, इसका जो लिंक है पीडीएफ का वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो ये देखिए दूसरा जो पैसेज है और इसके जो क्वेश्चन आंसर है वो आप इस तरह से यानी क्या कर सकते हो, उसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अब मैं थोड़ा यानी कि जल्दी मैं बढ़ता हूँ ताकि वीडियो है वो बड़ा ना हो जाए। अब देखिए अगला पैसेज आ गया है तीसरे नंबर का यानी कि पैसेज, आप इसका यानी कि स्क्रीनशॉट ले लीजिए कि पैसेज कौन सा है, इसके जो पर्सन है वो भी देख लीजिए। सबके अंदर यानी कि वही दस दस यानी कि पर्सन है। तो देखिए स्टूडेंट्स इस तरह से ये दस पर्सन हुए इसके अंदर। अगला यानी कि पैसेज, क्योंकि दस model paper है इसलिए मैं थोड़ा फास्ट चल रहा हूँ, तो आपको स्क्रीनशॉट लेने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी और आपकी जो भी गाइड वगैरह है पैसेज उसमें मिल जाएंगे। लेकिन ये जो क्वेश्चन है आप इनको अच्छे से यानी कि सोल्व ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि अब की बार जो क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं वो ऑब्जेक्टिव टाइप के यानी कि क्वेश्चन होंगे। किस टाइप के ऑब्जेक्टिव टाइप के हैं आपके प्रैक्टिस के लिए यानी कि बहुत ज़्यादा यानी कि ये हेल्पफुल रहेगा। और मैं मानता हूँ कि ज़्यादातर यानी कि जो प्रश्न पूछे जाएंगे वो इन्हीं दस मॉडल पेपर्स में से यानी कि पूछे जाएंगे। तो ये देखिए मैं आपके सामने यानी कि थोड़ा फास्ट यानी कि रख रहा हूँ, तो आप इसको यानी कि अच्छे से क्या कर लीजिए, अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अपनी जो भी गाइड वगैरह है उसके अंदर यानी कि इनको टिक लगा लीजिए। और जो भी क्वेश्चन है, हालांकि मानता हूं कि गाइड के अंदर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, तो आप इसको अपनी नोटबुक के अंदर नोट करके या जैसे भी आपको यानी कि सुविधा हो वो आप यानी कि देख लीजिए। तो देखिए स्टूडेंट्स इनके आंसर भी यानी लिखे हुए हैं पैसेज के कि इसका आंसर कौन सा इसका यानी कि आंसर होगा। साथ में आगे आंसर लिखा हुआ है कि इससे जैसे फोर का है तो इसका आंसर क्या होगा, इसका फोर होगा। तो जो भी है तो आप आंसर भी यानी कि देख लीजिए। अगर आप नहीं लिखते हो तो आप वीडियो के माध्यम से भी यानी थोड़े से यानी कि इसको सरसरी नज़र से यानी कि देख सकते हो। और उम्मीद करता हूँ कि आपके यानी कि बहुत अच्छे यानी कि मार्क्स यानी कि एग्ज़ाम में आने वाले हैं अगर आप इस तरह से मॉडल पेपर्स को सोल्व करोगे। और जो भी यानी कि क्वेश्चन है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर दो है जो कि वन लाइनर वाले अब की बार नए जोड़े गए हैं। तो देखिए ये आठ परसेंट यानी कि हुए, और इसके ऑप्शन में कहने का मतलब चाहे तो ये ऊपर वाले हैं, इनमें से कोई से भी यानी कि आ सकते हैं। तो वन लाइनर क्वेश्चन आप दस यानी कि जो model paper के मैं रख रहा हूँ, जैसे ये आठ क्वेश्चन है, सात क्वेश्चन है, ये क्या हो गए, एक model paper के हो गए। और ये अगले यानी कि जो सात क्वेश्चन है ये अगले दूसरे model paper के हो गए। तो आप इस तरह से दस model paper के यानी कि आप सत्तर परसेंट आपको वन लाइनर क्वेश्चन मिल जाएंगे। और वन लाइनर क्वेश्चन अगर आप करोगे तो निश्चित रूप से आपके वन लाइनर की जो दिक्कत थी वो आपकी दिक्कत है वो यानी कि दूर हो जाएगी। तो देखिए आप देख लीजिए लगभग क्वेश्चन आपको यानी कि आ रहे होंगे। अगर कोई क्वेश्चन आपको नहीं आ रहा है वो आप अपनी नोटबुक के अंदर नोट कर लीजिए, क्योंकि मैं आप यही मान के चल रहा हूँ, क्योंकि आपके लिए अब की बार जो सरकार ने है बहुत अच्छी यानी सुविधा यानी कि दे दी है, आपके यानी कि ऑप्शन पे ऑप्शन दे दिया है। बड़े पर्सन है वो दो की बजाय अब की बार तीन आएंगे, तीन में से आपको एक करना होगा। तो ये सब किसके कारण हुआ है? कोरोना के कारण हुआ है। कोरोना के कारण यानी स्कूल्स जो बंद थी उसके कारण हुआ है। आपको इतना ज़्यादा यानी कि बेनिफिट्स है वो यानी कि मिल रहा है, तो आप इसको अच्छे से ज़रूर कर लीजिएगा। तो देखिए इस तरह से वन लाइनर क्वेश्चन अपने पूरे हुए। अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स यानी कि बोल रहे थे कि सर यानी कि आप फिल इन द ब्लैंक्स वाली वीडियोज़ है वो आप क्या कीजिए बनाइए। तो एक वीडियोज़ मैं यानी बना चुका हूँ और देखिए आपके इस तरह से यानी कि 10 model paper के अंदर जो तीन तीन फिल इन द ब्लैंक्स है उन्होंने यानी कि राजस्थान शिक्षा विभाग ने भी यानी कि डाल दी है। तो आप ज़्यादा कंफ्यूज मत होइए, आपको कम से कम यानी ये जो फिल इन द ब्लैंक्स यानी 10 मॉडल पेपर्स में है ये तो आपके अच्छे से यानी कि लर्न होनी चाहिए ताकि आपके नंबर न कट जाए। और मैं ये मान के चल रहा हूँ कि लगभग इन्हीं क्वेश्चन में से यानी कि पूछे जाने की संभावना रहेगी। तो ये इस तरह से यानी कि रहा। अब देखिए यानी कि सेक्शन यानी कि बी के अंदर थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स के अंदर देखिए पोइम्स वाले जो क्वेश्चन है आप अच्छे से यानी इन क्वेश्चन को देख लीजिए। तीन पर्सन आने वाले हैं अब की बार और तीनों आपको यानी कि करना होगा। तो देखिए ऑप्शन लगा करके बहुत सारे यानी कि दे रखे हैं इसके अंदर। तो ये पोइम्स के क्वेश्चन चल रहे हैं स्टूडेंट्स, आप इनके अच्छे से यानी कि देख लीजिए। तो सारे दो दो नंबर के यानी कि क्वेश्चन है। तो ये देखिए पोइम्स के क्वेश्चन यहाँ तक यानी कि अपने यानी कि चले। तो यहाँ तक यानी कि देखिए, अब देखिए आपको ये देखना है कि इन क्वेश्चन में से मैंने कौन सा आपको क्वेश्चन नहीं लिखवाया है और कौन सा अलग क्वेश्चन है जो आपको नहीं आ रहा है, वो क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स के अंदर ज़रूर लिखिए और लाइक कर दीजिए वीडियो को। अब देखिए आगे थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स के यानी जो फर्स्ट Rainbow बुक है उसी से यानी कि ये ले रखा है। तो आप इनके भी देखिए यानी कि जो पाँच नंबर का यानी कि जो पर्सन यानी कि दो नंबर के सॉरी पाँच पर्सन आपको यानी कि करने होंगे। तो आप ये देखिए छोटे क्वेश्चन भी यानी कि आपको कौन कौन से क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं। तो उम्मीद यही कर रहा हूँ कि लगभग इन्हीं पर्सन में से एग्जाम के अंदर यानी कि पूछे जाएंगे। तो आप इनको अच्छे से यानी कि लर्न कर लीजिए, पेपर को अच्छे से सोल्व कर लीजिए। बार बार कह रहा हूँ कहीं आपको पछताना न पड़े कि आपका जैसे ही पेपर आए और आपको बाद में जैसे ही मिलान करो तो आपको ऐसा लगे कि अरे ये मॉडल पेपर्स तो मैंने यानी कि पढ़े ही नहीं और सारे के सारे पर्सन हैं वो इन्हीं मॉडल पेपर्स में यानी कि आए हुए हैं। तो बाद में आपको पछताना नहीं पड़े, इसलिए मैं आपको यानी कि कह रहा हूँ बार बार कि आप इनको अच्छे से यानी कि लर्न कर लीजिए। और उम्मीद यह करता हूँ कि आप फुल मार्क्स यानी लेकर के आओगे। और वैसे आपकी यानी कि तैयारी है वो बहुत यानी कि गजब चल रही है, मेरे को ये लग रहा है। और फिर भी यानी कि आप की जो तैयारी है उनके अलावा इन पर्सन्स को आप अच्छे से यानी कि ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए ये स्टेंजा है और स्टेंजा के नीचे जो क्वेश्चन आंसर्स है वो अच्छे से यानी कि दे रखा है, तो आप इनको अच्छे से यानी कि देख लीजिएगा। तो ये देखिए पोइम्स की चल रहे हैं। अब देखिए जो 4 नंबर के यानी सिक्सटी टू एट्टी वर्ड्स के यानी कि जो Rainbow बुक के अंदर जो लगे हैं नए पर्सन वो देख लीजिए खास तौर से, क्योंकि ये क्वेश्चंस आपको यानी कि क्लास में करवाए हुए नहीं है, तो आप इन क्वेश्चंस को आप अच्छे से यानी कि ज़रूर देखिएगा। तो ये देखिए अब यह आ गया। अब देखिए बहुत सारे स्टूडेंट्स ये बोल रहे थे कि model paper में नोटिस नहीं था यानी Blueprint के अंदर, तो पूछ रहे थे कि सर यानी कि नोटिस आएगा या नहीं आएगा। तो हाँ बिल्कुल आएगा, क्योंकि आपके सिलेबस के अंदर है। तो आप इन नोटिस, इनविटेशन, एडवर्टीजमेंट जो भी आपके सिलेबस में है और कौन-कौन से model paper के अंदर दिया हुआ है, इनको आप अच्छे से यानी कि ज़रूर सोल्व कीजिएगा। सारे यानी कि टाइप के मैं, मैं करवा चुका हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इनमें आपके किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। फिर भी आपको दिक्कत हो तो आप ज़रूर यानी पूछिएगा। ये देखिए बड़े पर्सन आ गए, अब कौन-कौन से बड़े पर्सन हैं आप इनको अच्छे से यानी कि देख लीजिए। Panorama और दोनों बुक्स यानी कि बड़े पर्सन हैं, तो ये बड़े पर्सन है, ये आपकी यानी समस्या को यानी हल करने वाले हैं। अब देखिए लास्ट ई सेक्शन है, इसमें राइटिंग चैप्टर है, ई सेक्शन के अंदर रिपोर्ट है, आर्टिकल है, लेटर है, स्पीच है, कौन-कौन से हैं वो सारे इसके अंदर यानी कि दे रखे हैं। तो आप इसको अच्छे से यानी कि स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अच्छे से देख लीजिए। और कल इवनिंग को मैं क्या कर रहा हूँ, इसकी जो पीडीएफ है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वहाँ पे आप क्या कर सकते हो इसको यानी कि देख सकते हो। तो स्टूडेंट्स ये देखिए इस तरह से यानी कि क्या आ सकता है, एक पिक्चर भी आ सकती है, इसको पहचानना है और इसके बारे में आपको आर्टिकल या स्पीच यानी कि पूछा जा सकता है। तो स्टूडेंट इस तरह से यानी कि अपना ये 10 मॉडल पेपर्स यानी कि रहे। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर्स कर दीजिए। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you very much.